स्टार्ट करते हैं इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक छोटा चमज सरसो का तेल लेंगे आदा छोटा चमज भुनावा जीरा एक बड़ा चमज कास्मी की लाल मेच एक बड़ा चमज लसन अधरप का पेस्ट चमज धनिया पाउदर एक चुटकी गरम मसाला आदा छोटा च एक चमज आमचूर फाउडर एक बारीक कत्वा फिर्वी शिम्रम एक बारीक कट्वा तमात्र एक ट्वी हरीमस अच्छे से मिला लेंगे सबको नमक स्वादनुसार मं देख दछी अच्छें से मिला लेंगे 500 पनीर लेंगे फैच छोड़े टुक्डों में काट लेंगे एक बड़ा चमच भुना हुआ बेशन एक चोटा चमच लेमन जूस अब इनको अच्छे से मिला लेंगे एक कड़ाई में एक चमच भी डालेंगे इसमें हमारा मसाला डाल लेते हैं अच्छे से मिलाएंगे मीडियम आज पर 5-6 मिनट पर हमारे मसाले को पकाएंगे हमारा मसाला पक चुका है अभी हम इसको स्मूप देंगे तो एक प्लेट रखते हैं कड़ाई में उसमें दो जलते हुए कोईले रखेंगे जलते हुए कोईलो के ओपर हम भी डालेंगे डालते ही धकन लगा देना है और पांचे मिनट तक वैसे ही रखना है जो स्मूप का फ्लेवर है वह हमारे मसाले में आ जाएगा वह बहुत टेस्टी लगने वाला है सेंड्विच बनाने के लिए ब्रैड लेंगे उस पर बटर लगाएंगे अच्छे से ग्रीन चटनी लगाएंगे जो मसाला रेडी किया था वह मसाला लगाएंगे यहाँ पर मैंने सेंड्विच के लिए वीट ब्रैड यूज दे सकते हो अब दूसरी ब्रैड भी ऐसे ही रेडी कर लेंगे बटर लगाएंगे ग्रीन छक्टनी लगाएंगे छी शलाइस को स्किप कर सकते हो अभी ब्रैड के उपर ही बटर लगाएंगे इसको तवे पर अच्छे से सेख लेंगे तो जिस साइड बटर लगाई थी वह साइड हम नीचे के साइड रखेंगे इसको दो मिनाट तक सेखेंगे जब तक यह नीचे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए अभी उपर वाले साइड हम बटर लगाएंगे सेंड्विच को पलटके दूसरी साइड भी अच्छे से सेख लेंगे उपर से थोड़ा सा प्रेस करेंगे स्पैचुला की हल्प से और यह हमारा सेंड्विच रेडी है वाओ जितना यमी यह दिख रहा है उतना थाने में भी थेस्टी है तो अब मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राय करेगा और मुझे कमेंट करके बताना आपको यह कैसी लगी अच्छी लगी है तो शेर एं लाइक कीजिएगा और भी इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लि अजयो अच्छी के लिएना आपको यह कैसी लगी है तो शेर बताना आपको यह कैसी लगी है तो शेर लिएम्य।